Hello everyone, I hope आप लोग सब ठीक होंगे। आज हम लोग डिस्कस करने जा रहे हैं short story The Secret Sharer. The Secret Sharer इस Short story को लिखा है Polish British author Joseph Conrad ने। Joseph Conrad ने इस Short story को 1909 में लिखा था और 1910 में हार्पर्स मैगजीन के अंदर इसको पब्लिश किया था। उसके बाद इस Short story को Twixt Land and Sea collection short story collection का पार्ट बनाया गया था। तो पहले हम इस Short story की समरी पढ़ लेते हैं और उसके बाद इसका Analysis करेंगे। The Secret Sharer कहानी शुरू होती है एक गुमनाम नरेटर से, जिसे हाल ही में एक नामालूम जहाज़ का कप्तान मुकर्रर किया गया था। ये जहाज़ खलीज सयाम, जिसे हम खलीज थाईलैंड भी कहते हैं, उसमें फिक्स किया गया था, यानी कि जहाज़ को एंकर किया गया था। कप्तान जहाज़ के डेक पर अकेला खड़ा गरूब आफताब को देखता है और समंदर की खामोशी में खुद को अकेला महसूस करता है। वो अपने अमले के लिए खुद को बहुत अजनबी महसूस करता है, क्योंकि अमला एक दूसरे के साथ काफ़ी वक्त से काम कर रहा होता है, जबकि कैप्टन उनमें नया होता है, इसलिए वो खुद को बहुत अकेला महसूस करता है। एक रात वो अमले के साथ खाने के टेबल पे बैठता है। वो उनसे कहता है कि उसने एक और बहरी जहाज़ देखा है समंदर में, जिसे जजीरों के करीब फिक्स होना चाहिए था, जिस पर अमले का एक आदमी उसे बताता है कि वह जहाज़ सेफोरा है, जो कि लिवरपूल से है और कोयले का सामान लेकर जा रहा है। अब कैप्टन अपनी नेक नियति जाहिर करते हुए अमले से कहता है कि आज जहाज़ की निगरानी रात एक बजे तक वो खुद करेगा, क्योंकि बाकी अमला दो दिन से बहुत मेहनत कर रहा है, जिस पर अमले के लोग बहुत हैरान होते हैं, क्योंकि उनके लिए ये एक नई चीज़ है। कैप्टन कभी भी इस तरह से देर रात तक डेक पर हिफाजत नहीं कर सकता, इसलिए उनके लिए ये एक नई चीज़ होती है। अब कैप्टन डेक के ऊपर निगरानी करना शुरू कर देता है। निगरानी के दौरान जब अमला सो रहा होता है तो कैप्टन की नज़र एक सीढ़ी पर जाती है, जो कि बहरी जहाज़ से नीचे समंदर में फेंकी गई होती है। कैप्टन उस सीढ़ी को खींचना शुरू कर देता है। वो सीढ़ी एक कश्ती में सवार आदमी को मेल देने के लिए समंदर में फेंकी गई थी। जब कैप्टन सीढ़ी को ऊपर खींचता है तो उसे एक झटका महसूस होता है। वो डेक पर झुककर नीचे समंदर की तरफ देखता है तो उसे पानी में एक नंगा आदमी दिखाई देता है, जो कि सीढ़ी को पकड़े होता है। आदमी अपना तारुफ लेगेट के तौर पर करवाता है। उसका नाम है लेगेट। कैप्टन उसे जहाज़ के अंदर खींच लेता है और उसे कुछ कपड़े भी ला कर देता है। लेगेट कैप्टन को बताता है कि वो सेफोरा का चीफ मेट था। उसने सात हफ्ते पहले गलती से एक गुस्ताख साथी अमले को कत्ल कर दिया था।
कैप्टन लेगेट को अपने कमरे में ले जाता है, जहां वो कैप्टन को मज़ीद बताता है कि उसे कैबिन में उस वक्त तक हिरासत में रखा गया था जब तक कि वो फ़रार होकर सीढ़ी तक पहुंचा और कैप्टन ने उसको देखा। वो बताता है कि उसने अपने कपड़े भी समंदर में डबो दिए ताकि सेफोरा का अमला ये समझे कि उसने डूब कर खुदकुशी कर ली है। अब कैप्टन लेगेट के साथ एक नाकाबिले वजाहत ताल्लुक को महसूस करता है और उसे माई डबल और सेकंड सेल्फ कहकर पुकारता है। वो लेगेट को बताता है कि वो दो हफ्ते पहले ही इंचार्ज बना है इस जहाज़ का और ख़ुद को जहाज़ पर इतना अजनबी महसूस करता है जितना लेगेट महसूस कर रहा है और उसके बाद वो लेगेट को अपने कमरे में छुपा लेता है। जल्द ही सेफोरा का कैप्टन लेगेट की तलाशी में जहाज़ पर पहुंच जाता है। वो जहाज़ की तलाशी लेता है, लेकिन कैप्टन की वजह से लेगेट बच जाता है। सेफोरा का कैप्टन कहता है कि जब उसका जहाज़ घर पहुंचेगा तो वो लेगेट को खुदकुशी के तौर पर रिपोर्ट करेगा, जिस पर कैप्टन और लेगेट पुरसकून महसूस करते हैं। अब जैसे ही कैप्टन का जहाज़ घर का सफ़र शुरू करता है तो कैप्टन को परेशानी लाहक हो जाती है कि कहीं कोई लेगेट को देख ही ना ले। एक दिन तो स्टीवर्ड कैप्टन के रूम में कोट रखने पहुंच जाता है। लेगेट बहुत मुश्किल से बचता है उससे। लेगेट कैप्टन से कहता है कि उसे किसी जजीरे पर छोड़ दे, क्योंकि वो इंग्लैंड वापस जाकर जेल या फांसी का सामना नहीं कर सकता। कैप्टन उसकी बात मान लेता है। जैसे ही जहाज़ कोरिंग जजीरे के करीब पहुंचता है तो कैप्टन अमले को हुक्म देता है कि वो जहाज़ को साहिल के करीब लेकर जाएं। अमले के लोग एहतजाज करते हैं कि ऐसा अमल गैर महफूज होगा, लेकिन कैप्टन उनकी बात नहीं सुनता क्योंकि वो लेगेट को जजीरे पर छोड़ना चाहता है। कैप्टन जहाज़ को साहिल की तरफ ले जाना शुरू कर देता है। थोड़ा साहिल के करीब जाकर लेगेट पानी में छलांग लगा देता है और हिफाजत के साथ जजीरे की तरफ तैरना शुरू कर देता है। उसके बाद कैप्टन जहाज़ को हिफाजत से वहाँ से निकाल लेता है और लेगेट को अपनी नई मंजिल की तरफ रवाना करके वहाँ से चला जाता है और यहाँ पर ये कहानी ख़त्म हो जाती है, The Secret Sharer. Summary हमने पढ़ ली, अब इसका Analysis कर लेते हैं। इस स्टोरी का नाम है, टाइटल है The Secret Sharer. अब सीक्रेट क्या है? हम स्टोरी के शुरू में देखते हैं कि कैप्टन को बहुत तंगी महसूस हो रही है बाकी अमले के साथ घुलने मिलने में। वो बहुत परेशान हो जाता है क्योंकि वो ख़ुद को सबसे अलग महसूस करता है। बाकी लोग एक अरसे से एक दूसरे के साथ काम कर रहे होते हैं, लेकिन कैप्टन उनमें नया होता है, इसलिए उसके लिए पॉसिबल नहीं होता उनके साथ घुलना मिलना। वो ख़ुद को अकेला महसूस करता है। जब लेगेट उसको मिलता है तो वो बहुत कॉन्फिडेंट हो जाता है, बहुत खुश हो जाता है और अपने सारे सीक्रेट्स, अपनी सारी बातें उसके साथ शेयर करता है।
और लेगेट भी अपना सीक्रेट जो उसने किसी को कत्ल किया होता है उस सीक्रेट को कैप्टन के साथ शेयर करता है। वो उसको बताता है कि उसने कत्ल किया है और वो जहाज़ से भागा है, भाग कर पहुंचा है वो यहाँ पर। तो वो दोनों एक दूसरे के सीक्रेट्स एक दूसरे को ही बताते हैं, किसी और को नहीं बताते। कैप्टन लेगेट का सीक्रेट रखता है और लेगेट कैप्टन का सीक्रेट। वो दोनों एक दूसरे की मौजूदगी में बहुत कॉन्फिडेंट रहते हैं। वो दोनों एक दूसरे की हिफाजत करते हैं और एक दूसरे के सीक्रेट्स को अपने पास महफूज रखते हैं। तो ये है इसका title the secret sharer. Captain Leggett का Secret Sharer है और लेगेट कैप्टन का। उसके बाद हम डिस्कस करेंगे Themes को। सबसे पहला थीम है आइसोलेशन का। कैप्टन खुद को आइसोलेट फील करता है बाकी क्रू मेंबर्स के साथ, जो बाकी अमला है उसके साथ। जब वो उनके साथ बैठने की कोशिश करता है तो वो खुद को बहुत अलग महसूस करता है। उसे लगता है कि ये लोग एक दूसरे के साथ एक अरसे से काम कर रहे हैं, वो इनसे बहुत अलग है। इसलिए शाम में वो अलग ही सूरज गरूब होता देखता है और उसके अंदर अपने अकेलापन को महसूस करता है, अपनी तन्हाई को महसूस करता है। तो ये फर्स्ट थीम है आइसोलेशन का। हम कैप्टन की आइसोलेशन देखते हैं स्टोरी स्टार्ट होते ही। वो खुद को सबसे अलग समझता है, वो किसी के साथ खुलकर बात नहीं करता और खुद को बहुत तन्हा महसूस करता है। तो ये फर्स्ट थीम है आइसोलेशन का। सेकंड थीम है डिस्कवरिंग द सेल्फ। हम देखते हैं कि स्टोरी स्टार्ट होते ही कैप्टन खुद को सबसे अलग समझता है। स्टोरी के साथ साथ वो खुद को डिस्कवर करता है। वो समझ नहीं पाता कि वो बाकी लोगों से घुल मिल क्यों नहीं रहा। वो बहुत अकेला खुद को महसूस करता है। लेकिन जैसे ही लेगेट उस जहाज़ पर आता है तो वो बहुत कॉन्फिडेंट फील करना शुरू कर देता है। हर काम वो बहुत कॉन्फिडेंटली करता है। वो अपने अंदर एक अलग तरह की एनर्जी फील करता है। लेगेट की मौजूदगी में वो बहुत खुश रहता है। तो हम ये देखते हैं कि कैप्टन खुद को डिस्कवर करता है पूरी स्टोरी के अंदर। हम सेल्फ डिस्कवरी को देखते हैं। थर्ड थीम है ड्यूअलिटी का। हम स्टोरी के अंदर कैप्टन की ड्यूअलिटी को देखते हैं कि जब वो अपने अमले के साथ होता है तो वो बहुत उनसे अलग थलग खुद को महसूस करता है, बहुत तन्हा महसूस करता है, उनके साथ घुलता मिलता नहीं है। लेकिन जब वो लेगेट के साथ होता है तो वो बहुत कॉन्फिडेंट फील करता है, खुद को बहुत अच्छा फील करता है, उसके अंदर वो खुद को देखता है। तो हम उसकी ड्यूअलिटी को देख रहे हैं कि वो अमले के साथ प्रॉब्लम फेस करता है, अकेलापन फेस करता है, जबकि लेगेट के अंदर वो उसी प्रॉब्लम का सोल्यूशन फेस करता है। तो ये ड्यूअलिटी को देखते हैं हम इस स्टोरी के अंदर। और लास्ट थीम है रियल वर्सेस इमेजिनरी।
हम इस स्टोरी के अंदर देखते हैं कि लेगेट जब वो जहाज़ पर आता है तो हम कैप्टन को देखते हैं, वो सुनते हैं कि वो कहता है कि कोई अजीब सी मखलूक को देख रहा है वो समंदर के अंदर, जिसको बाद में वो इंट्रोड्यूस करवाता है लेगेट के तौर पर। हम लेगेट से कैप्टन के वर्ड्स में मिलते हैं, तभी मिलते हैं जब वो कैप्टन से बात करता है, अदरवाइज़ उसकी कोई पर्सनैलिटी नहीं है। तो हम पूरी स्टोरी के अंदर इसी कन्फ्यूजन में हैं कि क्या वो रियल पर्सन है या कैप्टन ही एक ड्यूअल पर्सन के तौर पर हमारे सामने है, एक्ट कर रहा है। तो हम रियलिटी और इमेजिनेशन के दरमियान कंफ्यूज्ड फील करते हैं खुद को। लेगेट एक एक्चुअल पर्सन है या इमेजिनरी पर्सन है, हम पूरी स्टोरी के अंदर ये नहीं जान पाते। तो ये लास्ट थीम है रियल और इमेजिनरी का। तो ये थी story the secret sharer by Joseph Conrad. उम्मीद है आपको समझ आई होगी। आज के लिए इतना ही। मैं मिलूंगी अपनी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए खुदा हाफिज़।